नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र का ये अंक अपनी ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है और अगर एक नज़र करते हैं हथेली को तो देखेगा जो आपकी हृदय की लकीर है इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है, जो आपकी मस्तिष्क की लकीर है इस तरह से आ रही है, जो आपकी जीवन की रेखा है इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है और जो आपकी करियर और धन की रेखा है इस तरह से आती हुई दिख रही है और उसमें चंद्रमा से एक रेखा मिलन करके आगे बढ़ रही है। और एक अर्ध विकसित अंग्रेजी का जो कैपिटल एम होता है, एम का अक्षर होता है, वो यहाँ पे बनाती हुई ये आकृति बनाती हुई दिखाई दे रही है। ये स्पष्ट तरीके से ये समझा रही है, ये कह रही है कि आपके जो एलिमेंट्स हैं, आपके जो तत्व हैं, पांच तत्व होते हैं हमारे शरीर में, फाइव एलिमेंट्स होते हैं और उन एलिमेंट्स के हिसाब से आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान शंकर हैं, त्रिपुरारी हैं, माँ आदिशक्ति पार्वती आपकी इष्ट देवी है। और आप जितना इनकी शरणागति जाएंगे, जितना जीवन में समर्पण की भावना इनके प्रति रखेंगे, जीवन में दिव्यता पाएंगे और दिव्य दिव्यता के साथ साथ भव्यता जीवन में आएगी और भगवान की भक्ति वैदिक सनातन धर्म के अनुसार आपको मिलेगी। ये यहाँ पे आपकी हथेली की इन रेखाओं से बनना वाला एम का अक्षर कह रहा है। जीवन काल के 46 ईयर से, छियालीसवें वर्ष से निश्चित तौर पे भाग्योदय की स्थिति जागृत हो रही है और जीवन में अचानक सफलता के योग भी बन रहे हैं और धन के योग बहुत जो ऊपरी तरीके से रहेंगे, जिसको कहते हैं व्यक्ति एकदम जो है छलांग लगा ली है, वो जीवन काल के पचपनवें वर्ष तक आर्थिक तौर पे जो है बहुत उछाल रहेगा। उसके बाद धन की स्थिति ऐसी बन जाएगी कि निश्चित तौर पे जो है उसके बाद आपको आपकी रुचि होगी, कमाने में रुचि होगी तो कमाएंगे, नहीं तो बैठ के खाएंगे। इस प्रकार का धन आपके जीवन में आएगा, लेकिन वो इस पे डिपेंड करेगा कि आप अपने इष्ट के प्रति समर्पण कितना रखेंगे, अपने आराध्य के प्रति आपकी भक्ति, आपकी श्रद्धा कितनी रहेगी और आपके कर्म किस दशा की तरफ जाएंगे, इसके ऊपर ज़्यादातर निर्भर करेगा। ये आपकी हथेली यहाँ पे कह रही है। दूसरी बात है, भगवान शंकर, माँ पार्वती आपकी इष्ट देवी इष्ट देवता है। यहाँ पे एक और चीज़ दिखाई दे रही है, ये जुपिटर का माउंट है, देवगुरु बृहस्पति है, हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं और गुरु हैं। दो अक्षरों से गुरु बना है, गु मतलब अंधेरा, रू मतलब प्रकाश, जो हमें अंधेरे से प्रकाश की तरफ ले जाए, गाइडेंस करे, वो गुरु होता है। वो आपका शिक्षक हो सकता है, आपका मित्र हो सकता है, आपका जो है कोई बड़ा हो सकता है, लेकिन उसको गुरु कहते हैं। इस पे जो उंगली बन रही है, यहाँ पे पूरी तरह से झुक रखी है वो आपकी मिडिल की फिंगर की तरफ। ये आपकी मिडिल की फिंगर है, इस तरफ इसका झुकाव है। धार्मिक भावनाएं बहुत बड़ी मात्रा में आपके अंदर हैं और जीवन पर्यंत रहने वाली है, वर्तमान में भी हैं। ये वर्तमान जीवन को भी बता रहा है कि धार्मिक भावनाएं वर्तमान में भी बहुत बड़ी मात्रा में आपके अंदर है और जीवन पर्यंत रहेगी। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे इनमें अपार वृद्धि होगी, इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। दूसरी बात, आपके दिल के किसी खूबसूरत कोने में एक सुंदर सा दयावान भावना बैठी रहेगी। क्रूरता है, निष्ठुरता है, खड़ूसपन है, ये आपको टच भी नहीं कर पाएगा और भावुकता भी आपके अंदर रहेगी। इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। यहाँ पे अगर हम एक दृष्टि से देखें, आपकी जो ये उंगली है, यहाँ पे जो सूर्य की उंगली है, सूर्य ग्रह द्वारा जो शासित उंगली है, जिसको हम रिंग फिंगर कहते हैं, उससे कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे बड़ी दिखाई दे रही है। मानी आपकी बृहस्पति की उंगली आपकी सूर्य की उंगली से बड़ी भी है। ये और भी अच्छा है जब आपके गुरु पुष्ट और सुंदर अवस्था में आ जाएंगे, भव्य अवस्था में आ जाएंगे, अभी साधारण अवस्था में है, इसका मैं उपाय दूंगा तो इसका प्रभाव ज़्यादा आपके जीवन पे पड़ेगा। ये सूर्य की उंगली से बड़ी है तो बहुत श्रेष्ठ है, क्योंकि ये गुरु पर बनने वाली उंगली है। ऐसे में आपके अंदर ये कार्यकुशलता के गुण देती हुई दिखाई दे रही है। आने वाले समय में कार्यकुशलता बहुत ज़्यादा रहेगा, आप कार्यकुशल रहेंगे, व्यवहारिक भी रहेंगे, बहुत अच्छा।
फ्रेंडली नेचर रहेगा आपका और कार्य कुशल होंगे, अपने कामों में जो है कार्य के प्रति कुशलता रहेगी। लेकिन कहीं ना कहीं स्वाभिमानी होंगे आप, स्वाभिमान की भावना आपके अंदर रहेगी और स्वाभिमान के साथ साथ औरों पर शासन करने की जो इच्छा है ना, आपके अंदर प्रबल रूप से जन्म ले सकती है, ये हमेशा बनी रहेगी। लीडरशिप की क्वालिटी जिसको कहते हैं वो आपके अंदर दिखाई दे रही है। अब एक चीज़ और है, यहाँ पे बहुत सरल तरीके से देखें तो ये उंगली कहीं ना कहीं आपको कहीं इस तरह से पॉइंटेड नज़र आ रही है, पूरी गोलाई में घुमावदार नहीं है, जबकि पॉइंटेड है, आगे से नुकीली होती हुई दिखाई दे रही है। और जब ये नुकीली होती है ना, तो व्यक्ति के अंदर या ऐसा व्यक्ति आप अगर देखेंगे तो अध्यात्म में बहुत ज़्यादा रुचि रखने वाला होता है। बड़े बड़े साधक जो होते हैं ना, उनकी जो तर्जनी उंगली होती है वो बहुत ज़्यादा पॉइंटेड और नुकीली होती है, जैसे आपकी है। तो एक साधक की तरह आपका जो धार्मिक जीवन रहने वाला है ना, उसमें अध्यात्म में बहुत ज़्यादा रुचि रखने वाला व्यक्तित्व रहेगा और एक बड़े बड़े साधक की तरह जो है आपका जीवन धर्म के मामले में रहेगा। और आपका सबसे आखिरी जो सवाल था ना, चार सवाल पूछे हैं आपने, उसमें जो आखिरी सवाल था उसमें भी यही था कि मेरा धार्मिक जीवन कैसा रहेगा, इसके बारे में हमने बताया है। अब एक सुंदर सी चीज़ और भी देखिएगा इसी उंगली के ऊपर, फिर और चीज़ों पर जाते हैं। यहाँ पे ध्यान से देखें आप, इस तरह से आपकी उंगलियां हैं ना, ये किस तरफ मुड़ रही है? सूर्य की तरफ। ये किस तरफ मुड़ रही है? शनि की तरफ। और ये हल्की किस तरफ मुड़ रही है? बृहस्पति की तरफ, इंडेक्स की फिंगर की तरफ। सभी उंगलियों का झुकाव यहाँ पे ना बृहस्पति की उंगली की तरफ है। अब ये क्या बताता है? उंगलियों का झुकाव भी आपके बारे में सब कुछ बता लेता है। ये बताता है कि आपके विचारों में स्वतंत्रता है, स्वतंत्र विचारधारा के व्यक्ति हैं आप। अपनी ही बातों को मनवाने की इच्छा आपके अंदर है। क्यों? क्योंकि सारे जो ग्रह हैं वो बृहस्पति से जो है प्रभावित हो रहे हैं। तो लीडरशिप की जो क्वालिटी है कहीं ना कहीं आपके अंदर है और इस योग के कारण आपके अंदर विचार उठ रहा है कि किसी की नौकरी न की जाए, किसी के अंडर में, किसी के आधिपत्य में काम न किया जाए, बल्कि ऐसा काम करें जो अपना हो, जिसमें अपनी लीडरशिप हो और सर्वोपरि मैं ही रहूं।
ठीक है ना। और बृहस्पति के कारण आपको ये चीज़ मिलेगी, लेकिन प्रबल रूप से 46 ईयर से, छियालीसवें वर्ष से आप बिजनेस में चले जाएंगे और चीज़ में नहीं, व्यापार में जाएंगे। और व्यापार में आपका छियालीसवें वर्ष से लक्ष्मी का वास है। पैसा मन मुताबिक आपके पास आएगा। मन मुताबिक का ये मतलब नहीं है कि आप अरबों का सोचेंगे तुरंत अरबों रुपये आएगा। मन मुताबिक ये है कि किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ गई और वो धन आपके पास इकट्ठा नहीं हो पा रहा है, लेकिन छियालीसवें वर्ष से जिस चीज़ के बारे में सोचेंगे जो बहुत ज़रूरी हो जाएगा आपके लिए, उसके लिए पैसा भी अपने आप जुटना शुरू हो जाएगा। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं होगी, आपको जो है बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं होगी। ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, यहाँ पे हमने उंगलियों की बात की है। ये उंगली लंबी है और बृहस्पति की तरफ झुकती हुई दिखाई दे रही है। मेहनती हैं, मेहनत करने में कहीं भी कोई कायरता नहीं है और ये मेहनती स्वभाव आपका शनि के कारण हमेशा बना रहेगा। लेकिन एक चीज़ और है, ये बृहस्पति की तरफ झुक रहा है तो एनालिटिकल स्वभाव वाले व्यक्ति हैं, बड़ा सोच समझकर बुद्धि चातुर्य का प्रयोग करके आप किसी भी काम को करते हैं और आगे भी ये चीज़ आपके अंदर रहेगी शनि के कारण। यहाँ पे सूर्य की उंगली देखें पूरी तरह से झुक रखी है, कर्व ले रही है और यहाँ पे मिडिल फिंगर की तरफ इसका कर्व बताता है। आप भी एक आम इंसान की तरह अपने कार्यों में विस्तार की तरफ ज़्यादा सोचते हैं। यश की प्राप्ति हो, मान सम्मान मिले, प्रतिष्ठा की प्राप्ति हो, नेम फेम मिले, ये प्रबल इच्छा आपके अंदर सूर्य के नैसर्गिक गुणों के कारण है। और कितना भी ऊंचा उठ जाएं, कितना भी सीढ़ियों को पार कर जाएं, ये इच्छा हमेशा बनी रहेगी और कहीं ना कहीं सूर्य का प्रभाव पड़ेगा तो इस इच्छा की पूर्ति भी आपकी निश्चित तौर पे होगी। और वो समय 46 ईयर से शुरू हो रहा है। सबसे छोटी उंगली देखें तो इस तरह से पूरी तरह से झुकी हुई दिखाई दे रही है और अपनी रिंग फिंगर की तरफ इसका झुकाव है, ठीक है ना, झुकी भी हुई है और सबसे छोटी रिंग फिंगर की तरफ भी इसका झुकाव है। धन कमाने की जो ललक है आपके अंदर बहुत बड़े स्तर की है, बहुत बड़े स्तर की, कहने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अभी अगर देखा जाए तो पहले पोरवे तक नहीं पहुंच पा रही यहाँ पे, तो डॉक्यूमेंटेशन में, मनी मैनेजमेंट में, कम्युनिकेशन स्किल्स में अभी थोड़ी सी कमी को ये दिखा रही है, ठीक है ना, इस चीज़ के और ये इशारा कर रही है। लेकिन ये भी पॉइंटेड है, अगर आप देखें इस तरह से पॉइंटेड दिखाई दे रहे हैं। धीरे धीरे थोड़े से मौके परस्त होते जा रहे हैं, किस समय पर कैसा बोलना है, किस प्रकार से बोलना है, इस चीज़ के लिए बहुत समझदार होते जा रहे हैं और आने वाले समय में इसका ज़बरदस्त फायदा भी आपको मिलेगा। ये आपकी उंगली का ये टिप कह रहा है, हर उंगली कुछ ना कुछ कहती है, ये हर उंगली जो है कुछ ना कुछ कहती है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। अब देखिएगा सुंदर तरीके से एक दो पॉइंट को देखेगा, फिर और चीज़ भी बताता हूँ। देखेगा आपकी हथेली में, आपने मुझसे सवाल भी पूछे, उनको भी लेता हूँ और प्रैक्टिकल रूप से बताता हूँ आपको। यहाँ पे देखिएगा, ये आपकी जो है कौन सी रेखा है, हृदय की लकीर कहाँ पहुँच रही है, किसी पर्वत पे नहीं जा रही है। जो इंडेक्स फिंगर है उसके नीचे का जो भाग है जुपिटर का पर्वत, उसके बीच में, और जो आपका शनि है मिडिल फिंगर के नीचे, जिसको भाग्य स्थान कह रहे हैं, उसके बीच में जा रही है। तो इस पे क्या हो रहा है, देवगुरु बृहस्पति का और कर्म के साक्षी जो शनि है उनका प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का प्रबल प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है। ये आपकी महत्वाकांक्षी आकांक्षा को बता रहा है कि आप कहीं ना कहीं अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं। आपकी सोच कहीं ना कहीं सकारात्मक है और हमेशा बहुत आगे बढ़ने की होती है और अभी भी हो रही है। गुरु का जबरदस्त बल आ रहा है इस पे, प्रभाव पड़ रहा है इस पे, जिनका बलाबल आने के कारण आपकी जो इच्छा है ना, यहाँ पे एक टॉप लेवल तक पहुंचने की हो रही है। वहीं शनि का भी इस पे प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते आगे बढ़ने के लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े आप करेंगे, कोई जुगाड़ लगाना पड़े उसको भी लगाएंगे, कोई हथकंडा इस्तेमाल करना पड़े कोशिश करेंगे उसको भी करने की। इन किन प्रकार जो भी आपसे हो जाए वो आप करेंगे। ये यहाँ पे रेखा बताती हुई दिखाई दे रही है और इस पे पड़ने वाला ग्रहों का प्रभाव बताता हुआ दिखाई दे रहा है। अब देखिएगा, एक रेखा इस तरह से जा रही है। ये रेखा शनि पे जो हृदय की रेखा उससे उठ के और बृहस्पति की ओर दिखाई दे रही है, देख रही है। ऐसा व्यक्ति चीज़ों का एनालिसिस करता है, उनको समझता है और कहीं ना कहीं जो रहस्यमय चीज़ें हैं, जैसे हमारा अध्यात्म है, जैसा हमारा जो है ये ज्योतिष है, इसकी नॉलेज के लिए व्यक्ति एनालिसिस करता है, रिसर्च के क्षेत्र में आगे बढ़ता है और अपने जो काबिलियत है उसके अनुसार नॉलेज को भी पाता है। ये उस चीज़ को दिखा रही है। अब आप देखेंगे एक रेखा कहीं ना कहीं इस तरह से आ रही है, सीधा बृहस्पति से है और यहाँ पे बहुत बड़े रूप में एक भी का आकार बन रहा, अंग्रेजी के भी का आकार, जिसको हम कहते हैं विष्णु तिलक। अब इष्ट देवता तो कौन है? भगवान शंकर हैं। इष्ट देवी कौन है? माँ आदिशक्ति पार्वती हैं। लेकिन कृपा किसकी है? नारायण की, विष्णु भगवान की। इस वैकुंठ धाम के स्वामी भगवान बद्री विशाल जी की आपके ऊपर विशेष कृपा है। और आप अगर अपनी जीवन काल में अच्छे कार्य करेंगे और अच्छी राह पर चलेंगे तो किसी भी काम में आपको अवश्य सफलता मिलेगी और आपको हराना भविष्य में आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं होगा। इसके अलावा नारायण की अगर कृपा बहुत अच्छे रूप में रही, उनके ऊपर भी आप श्रद्धा भावना रखें तो समाज में बहुत ज़्यादा लोकप्रियता आपको हासिल होगी और सम्मान पाएंगे। अत्यंत भाग्यशाली व्यक्तित्व आपका निखर कर आएगा। लेकिन थोड़ा सावधान रहें। ये अगर चिन्ह आपके हाथ में है और अगर आप गलत तरीके से धन अर्जन करते हैं, कुछ और करके अपने स्वार्थ और परिवार के स्वार्थ की पूर्ति करते हैं, तो अच्छे कार्य नहीं करते हैं, अच्छी राह पर नहीं चलते हैं, तो यही चिन्ह आपको रसातल की ओर ले जाएगा और फिर उससे उबरना नामुमकिन है, बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो अच्छी राह पर चलें, अच्छे कार्य करें और ईश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण की भावना रखें, तो हर कार्य में आपकी सफलता है। समय आने पे ही भगवान मदद करता है। जब तक समय नहीं आता है तब तक संघर्ष निश्चित तौर पे झेलना पड़ता है और मानसिक रूप से भी जो है जूझना पड़ता है। ये यहाँ पे है। अब यहाँ पे जो है ये चीज़ें साफ दिखाई दे रही हैं। अब एक चीज़ और दिख रही है आपके हथेली में, उसको भी बताता हूँ, फिर एक और चीज़ को भी बताता हूँ।
ये देखेंगे करियर और धन की रेखा आपकी इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। एक रेखा सीधा इस पे मिल रही है और चंद्रमा के प्रभाव लेके फिर ये आगे बढ़ रही है। ठीक है, चंद्रमा का जबरदस्त प्रभाव है और गुरु का भी प्रभाव पड़ रहा है इस रेखा पे। ये क्या बता रहा है देखिएगा, जीवन काल के 45वें वर्ष तक तो बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं है, चीज़ें कहीं ना कहीं जो है इसी तरह से चलेंगे। कभी हाँ राहु का प्रभाव है तो कहीं ना कहीं गुप्त शत्रु पैदा हो जाएंगे, धन की नुकसान की आशंका भी दिखाई दे रही है, फिजूल का खर्चे हो गएगा, कोर्ट कचहरी का मामला हो या जो है बीमारी का मामला हो या बेवजह के झगड़े हो, पचड़े हो, ऐसी स्थितियां आ सकती हैं। इससे अपने आप को बचाना है और इसके लिए भगवान शंकर के एक रूप होते हैं काल भैरव, इनकी जितना ज़्यादा उपासना आप कर सकें करिएगा, निश्चित रूप से राहु के कुप्रभाव से बच जाएंगे। जीवन काल के 46वें वर्ष से बिजनेस के बहुत सुंदर योग बन रहे हैं और लगातार प्रत्येक दिन आपकी मस्तिष्क शक्ति और योग्यता के अनुसार पैसा आपको मिलने वाला है जीवन काल के 46वें वर्ष से। दूसरी बात, आपको वाहन का सुख निश्चित तौर पे होने वाला है, आपको अपने मकान का सुख होने वाला है और अपने व्यापार का सुख आपको निश्चित तौर पे मिलने वाला है। ये योग यहाँ पे हथेली में बन रहा है, ठीक है। और इसको आपका करियर और धन की रेखा तो बता रही है, लेकिन साथ में अंगूठा भी बता रहा है। आप देखेंगे एक कट तो ये हुआ, एक कट ये हुआ और एक कट ये हुआ, ठीक है ना। एक दो तीन कट यहाँ पे स्पष्ट तरीके से बन रहे हैं, तीन कट यहाँ पे स्पष्ट और सुंदर तरीके से बन रहे हैं और करियर और धन की रेखा चंद्रमा से ज़्यादा प्रभावित होती हुई दिखाई दे रही है। जीवन काल के 46वें वर्ष से कहीं ना कहीं अचानक जीवन में तरक्की मिलेगी, ये उसको दिखा रहा है। धन है, प्रतिष्ठा है, मान है, सम्मान है, सभी चीज़ों में बढ़ोतरी को दिखा रहा है। निर्धनता नहीं रहेंगे, गरीब नहीं होंगे, लेकिन जब तरक्की की सीमा पार कर रहे होंगे तो उस टाइम अहम का भाव आ जाएगा। नेचुरल रूप से इसको पहचानना पड़ेगा, ईगो प्रॉब्लम जिसे कहते हैं, और इससे संभल कर चलना पड़ेगा, क्योंकि धार्मिकता भी आएगी गुरु बृहस्पति की वजह से।
और धर्म कर्म के कार्यों में भी आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने बैठ जाएंगे। दान पुण्य से संबंधित चीजों में बहुत आगे रहेंगे। धन के लिए ये योग बहुत अच्छा है। व्यवसाय इत्यादि चीजों को दिखा रहा है और छियालीसवें वर्ष से व्यवसाय में विशेष सफलता को भी दिखा रहा है। इस प्रकार की आपकी हथेली यहाँ पे स्पष्ट रूप में ये चीजें कह रही हैं। दूसरी चीज अगर हम यहाँ पे देखें, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है कि मंगल से एक रेखा निकल रही है और इस तरह से हृदय की लकीर में जा रही है। ये जीवन की रेखा को काट रही है, यहाँ पे किसी पर्वत पे नहीं पहुंच रही। तो जीवन में कहीं ना कहीं कदम कदम पर मुश्किलों का सामना करवाने को ये आतुर है और इसका प्रभाव आपके जीवन में छियालीसवें पैंतालीसवें वर्ष तक पड़ेगा ही पड़ेगा। कहीं ना कहीं जो है ये अपना प्रभाव देगा। जीवन रेखा को काट रहा है तो कदम कदम पर कहीं ना कहीं मुश्किलें पैदा करता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखें, करियर और धन की रेखा को काट रही है ये और यहाँ पे गुणा का चिन्ह बना रही है। या तो धन हानि हो गई होगी, अगर धन हानि नहीं हुई है तो संभल के रहें, धन हानि होने की संभावना है। और स्वास्थ्य के प्रति विशेष सावधान रहें दो वर्षों तक, ठीक है ना। स्वास्थ्य के प्रति विशेष सावधान रहें, कहीं ना कहीं स्वास्थ्य गड़बड़ा सकता है, गुप्त बीमारी जो है पैदा कर सकता है। या तो धन में नुकसान करेगा या गुप्त बीमारी पैदा करेगा या गुप्त शत्रु पैदा कर लेगा जो कहीं ना कहीं आपको मामलों में फंसाएगा। इसके दुष्प्रभाव को खत्म करने के लिए मैं बहुत सुंदर राहु का उपाय दूंगा, ये बहुत जरूरी है करना। अब ये क्या कर रही है कि मस्तिष्क की लकीर को काट रही है। मन में तनाव की स्थिति को लगातार बना रह सकता है, तनाव अपनी चरम सीमा पे पहुंच सकता है। और जो डिसीजन लेने की क्षमता है वो डिसीजन लेने की क्षमता में बहुत ज़्यादा असर डाल सकता है और व्यक्ति गलत निर्णय ले सकता है जिसके कारण नुकसान की संभावना है। और ये चीज़ें दो वर्षों तक रहेगी, उसके बाद नहीं है। हृदय की लकीर को काटना तो रिश्तों के प्रति भी सचेत रहे, चाहे वो व्यापारिक रिश्ते हैं, चाहे वो जो है सामाजिक रिश्ते हैं, चाहे पारिवारिक रिश्ते हैं, इनमें भी ये प्रभाव डालती हुई दिखाई दे रही है। तो राहु का प्रबल प्रभाव आपकी हथेली में निश्चित रूप से पड़ रहा है। उसके साथ साथ देखेंगे आप तो इस जगह छोटी छोटी अनगिनत रेखाओं का जाल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ये व्यक्ति के वर्तमान स्थिति को दर्शाती है। सबसे पहले इसका प्रभाव मन और मस्तिष्क पे पड़ता है। जब ये रेखाएं होती हैं तो मानसिक तनाव बढ़ता है, मानसिक संघर्ष बढ़ जाता है, कन्फ्यूजन की स्थिति, उलझन की स्थिति जन्म लेने बैठ जाती है और डिसीजन लेने की क्षमता कम होती है। दूसरा, इसका प्रभाव आपके आर्थिक क्षेत्र पे पड़ता है। आर्थिक रूप से व्यक्ति कमजोरी की तरफ जाता है, सफलता के स्तर को ये घटाती है। इसका प्रभाव रिश्तों पर भी पड़ता है, आपकी डेवलपमेंट है, आपकी प्रोग्रेस है, इसका प्रभाव उस पर भी ज़्यादा पड़ता है। ये नेगेटिव ऊर्जा है और ढाई वर्षों तक अपना प्रभाव रखेगी। सबसे पहले इसी का आपने जो है उपाय करना है, फिर राहु का, फिर अन्य चीज़ों का। मैं इस तरह से उपाय दूंगा कि आप विधिवत करें भी, प्रभाव भी पड़े और आपको ये ना लगे कि मैं उपाय कर रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिएगा आपके मस्तिष्क की रेखा स्पष्ट और बहुत सुंदर है। बौद्धिक स्तर में कहीं कोई कमी नहीं है। एक विवेकवान व्यक्तित्व है और सकारात्मक सोच के मालिक हैं। मंगल का प्रभाव पड़ रहा है तो आत्मविश्वास बहुत अच्छा रहेगा, पराक्रम हमेशा बना रहेगा। जीवन की रेखा इस तरह से जाती हुई और केतु की तरफ जा रही है, चंद्रमा का ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। देखिएगा, मैंने प्रैक्टिकल रूप में जो देखा है, ऐसी जीवन रेखा वाले व्यक्ति अपने जन्म स्थान से दूर तरक्की कर पाते हैं, जन्म स्थान में बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं कर पाते हैं। दूसरी बात है, इनकी तरक्की ने थोड़ा सा आ, कुछ बहुत समय बाद, बहुत लेट तरक्की ऐसे लोगों को मिलती है। मानी चालीसवें के बाद से कुछ को तो पैंतालीसवें के बाद तरक्की मिलनी शुरू हो जाती है और घर के बाहर मानी जन्म स्थान से दूर तरक्की मिलती है, चाहे विदेश में मिले चाहे अपने देश में मिले, लेकिन जन्म स्थान से दूर तरक्की मिलती है। ये लोग बहुत अच्छी ऊंचाइयों पे पहुंच तो जाते हैं, लेकिन उसके पीछे बहुत ज़्यादा संघर्ष, बहुत ज़्यादा पराक्रम छुपा हुआ रहता है और उतार चढ़ाव छुपा रहता है। कभी-कभी अस्थिरता का सामना भी ऐसे लोगों को करना पड़ता है, ये निश्चित है। और अभी जो समय है वो यही है अस्थिरता का, उतार चढ़ाव का और संघर्ष का। तो ये दो वर्ष कहीं ना कहीं जो है अपने को संभालने का है और अपने को जो है तैयार करने का है। उसके बाद जीवन बहुत सुंदर है, बहुत भव्य है।
करियर और धन की रेखा की हमने बात कर ली है। एक रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है, ये है मंगल की रेखा, जीवन की सपोर्ट रेखा। जीवन में बहुत कष्टकारी कोई योग नहीं है। जो स्वास्थ्य का मामला है, चाहे वो मानसिक है चाहे शारीरिक है, अभी राहु के कारण और नेगेटिव ऊर्जा के कारण चीज़ें दिखाई दे रही हैं, लेकिन छियालीसवें वर्ष के बाद से स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे मानसिक स्वास्थ्य हो चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, अच्छा दिखाई दे रहा है। और करियर और धन में भी अस्थायित्व दिखाई दे रहा है। परिवार का सहयोग, परिवार की तरफ से खुशियां, कुटुंब का भी सहयोग आपको दिखाई देता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। और ये रेखा कहीं ना कहीं आपको पराक्रम देती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है ना। ये रेखा है, ये रेखा बता रही है कि आने वाले समय में आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलने वाला है और जीवन में भगवान की बहुत बड़ी कृपा आपके ऊपर है, इसका भी आपको अनुभव होगा। दूसरा, ये रेखा इंगित कर रही है आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि है, आपके अंदर सोचने समझने की बहुत अच्छी समझ है और ऐसा व्यक्तित्व निखर कर आ रहा है कि जीवन काल में एक बार कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। और इस रेखा की वजह से आने वाले समय में आपका जो व्यक्तित्व है वो अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है और निश्चित ही जमीन जायदाद से कहीं ना कहीं जो है लाभ तो होगा, लेकिन फिलहाल जब तक राहु की स्थिति है इस मामले से दूर रहे। इस मामले में कहीं ना कहीं जो है चीज़ें बिखराव की स्थिति दे सकती हैं, परेशान करने वाली स्थिति दे सकती हैं। कुछ रेखाएं इस तरह से दी जा रही हैं। ये व्यापार के लिए तो बहुत अच्छी हैं, लेकिन पेट की समस्याओं को जन्म दे सकती है, इस बात का द्योतक है। मणिबंध पहली रेखा बीच में टूटी हुई है। बीच का जो समय है ये जो चल रहा है, इसमें स्वास्थ्य के प्रति विशेष सावधान रहने की यहाँ पे आवश्यकता है। लेकिन उसके बाद तंदुरुस्ती के मामले में, स्वास्थ्य के मामले में, आरोग्य के मामले में लकी रहने वाले हैं, सौभाग्यशाली रहने वाले हैं। दूसरी रेखा यह है संपत्ति की रेखा, धन की रेखा। ये रेखा भाग्य रेखा से संबंध रखती है और भाग्य रेखा आपकी चंद्र से शुरू हो रही है, छियालीसवें वर्ष से भाग्योदय करा रही है। तो कहीं ना कहीं जो है धन और संपत्ति के मामले में छियालीसवें वर्ष से लकी रहने वाली है। तीसरी आपकी हथेली में रेखा है और ये रेखा है सुख की रेखा।
बहुत सुंदर। आने वाले समय में स्वास्थ्य, धन और ऐश्वर्य भोगने का सुख प्रदान करेगी, ये रेखा बता रही है। आपकी हथेली में मणिबंध में तीन रेखाएँ हैं। ये बता रहा है कि आपका जो पूर्व जन्म था वो भी मनुष्य योनि का था और उस जन्म में आपने बहुत उच्च कर्म किए हैं, जिनकी वजह से ये जन्म भी आपका मनुष्य योनि में उत्पन्न हुआ है। और छियालीसवें वर्ष के बाद से अपने क्षेत्र में बहुत अच्छी नॉलेज अर्जन करेंगे उस जन्म के दातिबों के कारण, पुण्य कर्मों के कारण, और अच्छा धन भी आपको प्राप्त होगा। और जो इस जीवन में भी ऐसे दिव्य आप कर्म करेंगे कि अंत में मोक्ष की, निर्वाण की प्राप्ति यहाँ पे दिखाई दे रही है, जैसे बहुत बड़े-बड़े साधकों को हो जाती है, दिव्य आत्माओं को हो जाती है, उसी तरह आपको भी हरि चरणों में जगह मिलेगी। ये बात आपकी ये रेखाएँ यहाँ पे कहती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे देखिएगा अंगूठे का जो नीचे का ये हिस्सा है, इसको कहते हैं शुक्र का पर्वत। कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन के लिए हथेली में इसका पुष्ट होना जरूरी है। आपकी हथेली में शुक्र सुंदर रूप में उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है। आने वाले समय में ये आपको तेजस्वी बनाएगा, आपके व्यक्तित्व को निखारेगा और हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता आपके अंदर ये पुनर्जीवित करेगा। अभी इसमें बहुत सारी रेखाएँ हैं, तो मानसिक तनाव की स्थिति को ये दे रहा है और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पर भी आपकी दृष्टि से देखें तो अभाव की स्थिति है। इस चीज़ की ओर ये इशारा कर रहा है। दोनों मंगल आपके बहुत अच्छे हैं, पराक्रम आपके अंदर हमेशा बना रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। हाँ, यहाँ पे बृहस्पति शनि की तरफ देखता हुआ नजर आ रहा है। परिवार को लेके कुछ चिंताएँ रह सकती हैं, ठीक है ना, या कोई समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं, इसकी और ये सावधान कर रहा है आपको। दूसरा, ये साधारण भाव में वर्तमान में बैठा हुआ है और इस अवस्था में ये आपके अंदर थोड़ी सी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा सामान्य व्यक्तित्व देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन नैसर्गिक गुणों के कारण हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, आर्थिक पक्ष भी ठीक ठाक रहेगा, बहुत ज़्यादा डाउन नहीं जाएगा, लेकिन यश पाने की प्राप्ति के लिए, अपने कार्यों में विस्तार पाने की प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव बना रहेगा। एक स्वतंत्रता और नेतृत्व की चाह रखने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा।
एक रेखा इस तरह से जारी है। जीवन काल के छप्पनवें वर्ष में राहु हथेली के अनुसार शनि से मिलन कर रहा है, शनि के गुणों में वृद्धि कर रहा है और धन में अपार वृद्धि करता हुआ दिखाई दे रहा है। शनि देखें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा उठ गया है, यहाँ पे बैठ गया है, बेवजह की चिंताएं देता हुआ दिखाई दे रहा है या कुछ ऐसी वजहें पैदा कर रहा है जिसके कारण कभी-कभी जो है तनाव की स्थिति बने रहा, डिप्रेशन की स्थिति बनी रहे, उलझन की स्थिति बनी रहे, या कई बार दुखी सा हो जाता है व्यक्ति, सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी देखने को ऐसे में मिलती है। सूर्य की बात अगर करें, हृदय की लकीर से एक रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है, एक रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है ना, दोनों सूर्य से है। अध्यात्म में बहुत ज़्यादा रुचि रखने वाला व्यक्तित्व आपका जो है रहने वाला है और आपको मान सम्मान प्रतिष्ठा भी मिलेगी। आपने कहा था मेरा सेहत कैसा रहेगा और मेरी आयु कितनी होगी। सेहत के बारे में मैंने बता दिया है, धार्मिक जीवन के बारे में बता दिया है, क्या आगे मेरा कोई ज़्यादा इनकम हो सकता है वो छियालीसवें वर्ष से मैंने बता दिया है। क्या किसी भी चीज़ को लेके कोई मुकदमा आने वाला है, ये भी मैंने राहु की स्थिति देख के बता दिया है। आपके सारे सवालों का उत्तर दे दिया है विश्लेषण के साथ। सूर्य थोड़ा कमजोर है तो कार्यों को विस्तार तभी मिल पाएगा, यश की प्राप्ति तभी हो पाएगी जब सूर्य अच्छी स्थिति में आएगा। बुध में अच्छी खासी खड़ी रेखाएं हैं। जीवन के बुढ़ापे काल तक अपने हाथ का पैसा आपके पास रहेगा, लेकिन खर्चीला स्वभाव रह सकता है, इसकी ओर ध्यान दें। चंद्रमा थोड़ा सा अनबैलेंस है और ये वर्तमान में प्रभाव डाल रहा है। कुछ समय तक मन गड़बड़ रह सकता है या मानसिक परेशानी रह सकती है, भावुकता ज़्यादा रहेगी या इमोशनली थोड़ा परेशान हो जाएंगे और मन अच्छा नहीं रह सकता है। नींद आने में थोड़ी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है, तो थोड़ा चंद्रमा को पुष्ट जरूर करें। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके आपको भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जादुई तरीके से जीवन में निश्चित ही परिवर्तन आना शुरू होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।